नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज की हमारी रेसिपी है पंजाबी स्टाइल छोले। तो आइए हम बनाना शुरू करते हैं। तो छोलों को मैंने ओवरनाइट सोक करके रख दिया है। तो इसमें हम नमक डाल के इसको ओवरनाइट सोक करने के लिए रखेंगे। सोक करने के बाद मैंने उनको बॉईल करने के लिए रख दिया है सुबह। अब हम देखते हैं, हम सबसे पहले बनाएँगे छोले मसाला। उसके लिए हमें सारे खड़े मसाले चाहिए हैं। तो जैसे बड़ी इलायची, लौंग, छोटी इलायची, फूल। आप इसमें थोड़ा सा हम लेंगे जीरा, काली मिर्च और सिनेमन। मसाले के लिए हमें लेना है प्याज, लहसुन, अदरक। एक मीडियम साइज़ की हम दो प्याज लेंगे, एक मीडियम साइज़ टमाटर लेंगे और हम लहसुन की आठ दस कलियाँ लेंगे। तो आइए हम पहले अपना छोले मसाला बनाते हैं। तो उसके लिए हम पहले सूखे मसालों को भून लेंगे। तो उसके लिए हमें लेना है दो चम्मच जीरा। उसमें मैं ऐड करूँगी खड़ा धनिया। तो आप दो चम्मच खड़ा धनिया ऐड करेंगे। हम इसको केवल ऐसी कढ़ाई में डालकर रोस्ट करेंगे। तो धनिया के बाद मैं इसमें डालूँगी लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, तेज़पत्ता। तो अब ये सारी सामग्रियों को डालकर और बड़ी इलायची, सारी सामग्रियों को डालकर मैं इसको है ना रोस्ट करूँगी इन्हें अच्छे से। इनको हमें जलाना नहीं है, बस हल्का सा रोस्ट करना है, क्योंकि इसमें ज़ीरा है तो जल्दी जल जाएगा, इसीलिए हमें बस इसको हल्का सा रोस्ट करना है धीमी फ्लेम पर। तो देखिए हमारा रोस्ट हो गई हैं सारी चीज़ें। तो देखिए लगभग हमारी सारी चीज़ें रोस्ट हो गई हैं। अब इसको हम कढ़ाई में नहीं छोड़ेंगे ठंडा होने के लिए, हम इसको तुरंत किसी बर्तन में निकाल लेंगे। कढ़ाई में रखेंगे तो ये जीरा हमारा ज़्यादा जल जाएगा। तो ये देखिए मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है। अब मैं इसको हल्का सा ठंडा होने दूँगी, फिर हम इसको अपना मसाले में डालकर पीसेंगे। तो आप इसको प्याज, लहसुन, अदरक के पेस्ट में ही हम इसको डालकर पीसेंगे।
आइए अब हम सारे मसालों को मिक्स करके इसका पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो मैंने मिक्सी जार में इसमें लिया है प्याज, अदरक, लहसुन। इसमें हम टमाटर ऐड नहीं करेंगे, टमाटर का पेस्ट हम बाद में बनाएँगे, क्योंकि हम इसमें छोले बनाते समय पहले प्याज का मसाला भुन जाता है, उसके बाद हम टमाटर ऐड करते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने रोस्टेड मसाले जो हमने रोस्ट किए थे। ये हमने छोले, छोला मसाला बनाया था, हम इसमें अलग से रेडीमेड छोला मसाला नहीं डालते। तो मैंने इसमें ये आ, मसाला ऐड करके हल्का सा पानी मिलाएँगे और अब हम इसका पेस्ट तैयार करेंगे। आपका पेस्ट जितना पतला होगा, जितना बारीक होगा, उतना ही आपका ग्रेवी जो है वो अच्छी बनेगी। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी भी उतनी अच्छी आएगी। तो इसका फ्लेवर जो है वो सारे मसालों का निखर कर आएगा अगर हम इसको अच्छे से बारीक जो है वो पीस कर तैयार कर लेंगे पेस्ट। तो देखिए हमारा पेस्ट तैयार है। तो देखिए अब बनाना शुरू करते हैं। मैंने उसका पेस्ट बना लिया है। तो एक कढ़ाई में हम लेंगे लगभग डेढ़ चम्मच के करीब, बड़ी चम्मच के करीब तेल, सरसों का तेल। आप चाहें तो इसको घी में भी बना सकते हैं, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, पर मैं मस्टर्ड ऑयल में बनाऊँगी। इसमें मैं अब हमारा तेल में स्मोक टेम्परेचर तक हम इसको गरम करेंगे। उसके बाद मैंने इसमें डाली है चार बड़ी इलायची। अब मैं इसको बघार लगाते मैं ज़ीरा नहीं डालूँगी क्योंकि ऑलरेडी हम दो बड़े चम्मच जीरा डाल चुके हैं अपने सूखे मसाले के साथ में। तो बस मैं इसमें डालूँगी हरी इलायची छोटी वाली, चार से पाँच आप इसमें डाल सकते हैं। अब जो मैंने प्याज, लहसुन, अदरक और सूखे मसाले का जो पेस्ट बनाया है वो मैं इसमें डालूँगी और हम अच्छे से इसको भूनेंगे। छोले में क्या है कि अगर हमारा मसाला अच्छे से भुन जाएगा तो टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा। अगर मसाला कच्चा रह जाएगा तो आपका प्याज का जो मीठापन है वो भी आ जाएगा और उतना टेस्ट निखर कर नहीं आएगा। तो मसाले को बहुत अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए अब हम इसको पकने देंगे। तो मसाले को पकने के लिए छोड़ देंगे। इसमें लगभग हमारा जो है वो पाँच मिनट लगेगा। आप चाहें तो इस स्टेज पर ही हींग ऐड कर सकते हैं। हींग मैं तेल में नहीं डालती हूँ। आप चाहें तो बड़े छोटी इलायची जब हमने तेल में डाली थी उस टाइम पे आप लगभग वन फोर्थ चम्मच के करीब हींग डाल सकते हैं इसमें, या उससे भी कम, आप अपने टेस्ट अनुसार। अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं इसको पकने दूँगी।
तो देखिए मैं बनाऊँगी टमाटर का पेस्ट। इसमें टमाटर बहुत ज़्यादा नहीं डालती हूँ, मैंने बस एक मीडियम साइज़ टमाटर लिया है और उसको हम अलग से उसका पेस्ट बना लेंगे। देखिए हम कुकर में हमने ये अपने छोलों को बॉईल कर लिया है नमक डालकर। आप अगर थोड़ा सा काला रंग इसमें चाहते हैं तो आप इसमें एक टी सैशे भी डाल सकते हैं, जो हमारा टी बैग आता है वो भी डाल सकते हैं। आइए चेक कर लेते हैं हमारा मसाला पका है कि नहीं। तो देखिए हल्का हल्का तेल मसाला छोड़ रहा है, इसका मतलब हमारा मसाला पक रहा है। अभी ये अच्छे से पका नहीं है। इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले। तो उसके लिए सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर, कर सकते हैं। इसमें हमने पहले से काली मिर्च डाली हुई है तो उसके हिसाब से ही आप इसकी क्वांटिटी जो है वो रखिएगा। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है आधा चम्मच के करीब धनिया पाउडर। अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार इसमें ऐड करिए, क्योंकि हमने छोले बॉईल करते समय भी नमक इसमें डाला है तो मात्रा थोड़ी कम ही रखिए। अब हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, सारे मसालों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अच्छे से चलाते हुए हम इसको मिक्स करके एक मिनट के लिए पकने के लिए ढककर छोड़ देंगे। तो देखिए मैंने इसको ढक दिया है पकने के लिए। अब चेक कर लेते हैं एक मिनट हो गया हमारा मसाला पका है कि नहीं। तो देखिए हमारा मसाला अच्छे से पक रहा है, इसमें तेल जो है वो आसपास तेल छोड़ दिया है। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट। एक मीडियम साइज़ टमाटर का पेस्ट जो हमने तैयार किया था वो अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे। इसमें टमाटर की मात्रा भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मुझे छोले में टमाटर बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, इसलिए मैंने एक मीडियम साइज़ टमाटर लिया है। आप चाहें तो इसमें एक बड़ा टमाटर या दो मीडियम साइज़ टमाटर ले सकते हैं। अब अच्छे से मैं इसको मसाले में जो है वो मिक्स करते हुए पका रही हूँ। थोड़ा सा चलाऊँगी लगभग एक मिनट के करीब, नहीं तो हमारा मसाला चिपक जाएगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो लगभग एक छोटा कटोरी के करीब आप इसमें पानी ऐड करिए। और पानी ऐड करने के बाद हम इस मसाले को दोबारा से पकने के लिए छोड़ देंगे। लगभग दो से तीन मिनट के लिए हम मसाले को पकने के लिए छोड़ देंगे।
तीन मिनट हो गए हैं, देखते हमारा मसाला पका है कि नहीं। तो देखिए, मसाले ने जो है वो पूरा तेल छोड़ दिया, तेल पूरा मसाले के ऊपर है, इसका मतलब हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। अब हम ऐड करेंगे इसमें अपने बॉइल्ड छोले। तो हम इसमें छोले जो है वो डालेंगे इस मसाले में। बॉईल किए हुए छोलों को आप ऐड कर दीजिए। ये देखिए, अब हम इसको थोड़ा सा मसाले में जो है वो दो मिनट के लिए पकने देंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी और पानी डालकर हम इसको अच्छे से बॉईल होने के लिए रख देंगे। आप पानी की मात्रा जो है वो अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आप ग्रे, इसमें ग्रेवी थोड़ी ज़्यादा पतली चाहते हैं तो उस हिसाब से पानी ऐड करिए, अगर थोड़ी कम चाहते हैं तो उसके हिसाब से आपको इसमें कम पानी रखना होगा। तो हम मसाले में पानी डालकर अच्छे से इसको बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें ऐड किया है मीट मसाला। मैं इसमें छोला मसाला नहीं डालती हूँ, मैं मीट मसाला डालती हूँ। आप चाहें तो उसको स्किप भी कर सकते हैं या सबसे एंड में भी डाल सकते हैं। आइए चेक कर लेते हैं हमारे छोले। तो देखिए हमारे छोले जो हैं वो लगभग बन के तैयार हैं। पूरा तेल जो है वो साइड में मसाले ने छोड़ दिया है, मतलब हमारे आ, मसाला जो है वो छोले में अच्छे से पक चुका है। तो इसको मैं दो मिनट और पकने दूँगी। थोड़ा सा इसका ग्रेवी जो है मैं थोड़ी और गाढ़ी करूँगी। अगर आपको पतली ग्रेवी पसंद है तो इस स्टेज पे भी आप अपना गैस जो है वो बंद कर सकते हैं। आप खाने के लिए रेडी है। पर मैं इसकी ग्रेवी को थोड़ा सा और गाढ़ी करूँगी तो मैं तो इसको दो मिनट के लिए और पकाऊँगी। लगभग दो मिनट हो गए हैं। आइए चेक करते हैं हमारे छोले का स्टेटस क्या है। तो ये देखिए छोले जो है हमारे बनके तैयार हैं बिल्कुल। मेरे को ग्रेवी की कंसिस्टेंसी ऐसी ही चाहिए। तो आप आप छोलों को पूड़ी, कुलचे या भटूरे के साथ सर्व कर सकते हैं। हमारे छोले रेडी हैं। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप बनाइए और खाइए और मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।